तो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे UNITED Spirits लिमिटेड कंपनी के बारे में। कंपनी अल्कोहलिक बेवरेजेस यानी कि शराब बनाने की इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी है और पूरे वर्ल्ड वाइड भी बात करें तो वॉल्यूम के हिसाब से दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है पूरे वर्ल्ड की शराब बनाने की। इंडिया के अंदर कंपनी का काफ़ी अच्छा मार्केट शेयर है और साथ साथ कंपनी बहुत ही अच्छे ब्रांड भी होल्ड करती है। और आज की इस वीडियो में इसी कंपनी का Fundamental Analysis करेंगे और देखेंगे कि एज एन इन्वेस्टर आज की डेट में क्या हमें अपना पैसा इस कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। उसके साथ साथ हम कंपनी के फाइनेंशियल्स भी चेक करेंगे कि आज की डेट में कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स कैसे चल रहे हैं और फिर उसके बाद हम कंपनी की वैल्यूएशन करेंगे कि आज की डेट में ये कंपनी हमें किस प्राइस में मिल रही है, कि कंपनी ओवर वैल्यूड है या फिर अंडर वैल्यूड है, यानी कंपनी की अर्निंग के हिसाब से इसके शेयर आज की डेट में हमें सस्ते मिल रहे हैं या महंगे मिल रहे हैं। उसके हिसाब से हम डिसाइड करेंगे हमने इस कंपनी इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है, या अगर हमने ऑलरेडी इस कंपनी के शेयर्स खरीदे हुए हैं तो हमें क्या करना चाहिए, उनको होल्ड करके रखना चाहिए या फिर हमें उनको सेल कर देना चाहिए। तो जैसे हमने बात की, UNITED Spirits लिमिटेड इंडिया में अल्कोहलिक बेवरेज बनाने की नंबर वन कंपनी है। कंपनी बहुत ही अच्छे ब्रांड होल्ड करती है और कंपनी इंडिया के अंदर जो ग्लोबल लीडर है शराब बनाने में या अल्कोहलिक बेवरेज बनाने में, डियागो पीएलसी, उसकी एक सब्सिडी कंपनी है। बात करें डियागो की तो एक British multinational alcoholic beverage company है, पूरे वर्ल्ड में कंपनी का काम है और काफ़ी अच्छे ब्रांड डियागो भी होल्ड करती है। उसी की सब्सिडी कंपनी इंडिया के अंदर UNITED Spirits लिमिटेड कंपनी है। अगर हम बात करें कंपनी के ब्रांड्स की तो बहुत सारे कंपनी प्रीमियम ब्रांड होल्ड करती है इंडिया के अंदर, जिसके अंदर काफ़ी अच्छी कंपनी को सेल मिलती है, काफ़ी अच्छी पकड़ जो मार्केट की है वो इन्हीं ब्रांड्स की वजह से है। बात करें कंपनी के ब्रांड नेम की तो कंपनी के पास में है Johnnie Walker, Black Dog, Black and White, VAT 69, Antiquity, Signature, Royal Challenge, McDowell number one, Smirnoff और कैप्टन मॉर्गन। ये सारे कंपनी के मेन ब्रांड्स हैं जो काफ़ी अच्छी मार्केट पोजीशन होल्ड करते हैं। दूसरी बात कि शराब को हम प्रमोट नहीं कर रहे हैं इस वीडियो के थ्रू, पीना या नहीं पीना एक इंडिविजुअल बंदे की जो है वो जिम्मेदारी है या चॉइस है। हम कंपनी को जो एनालाइज कर रहे हैं वो एज एन बिजनेस एनालाइज कर रहे हैं, एज एन प्रोडक्ट हम कंपनी के जो है वो एनालाइज कर रहे हैं। उसके अलावा ये तो कंपनी हो गए मेन ब्रांड। कंपनी की बात करें टोटल कंपनी के कॉम्प्रिहेंसिव ब्रांड पोर्टफोलियो की, तो कंपनी 80 से ज़्यादा ब्रांड होल्ड करती है और कंपनी बहुत सारी अलग टाइप की जो शराब है वो कंपनी बनाती है। कंपनी मेनली बनाती है scotch whisky, I M F L whisky, brandy, rum, vodka, gin, इस तरह की सारी शराब कंपनी बनाती है और इन सारे को मिला करके लगभग 80 के आसपास कंपनियों से ब्रांड अवेलेबल हैं। और जैसे हमने कंपनी की बात की थी मार्केट लीडरशिप की, तो बात करें तो इंडिया में हाईएस्ट मार्केट शेयर है कंपनी का, 25% का इंडियन स्पिरिट्स इंडस्ट्री के अंदर कंपनी मार्केट शेयर होल्ड करती है। इसी वजह से कंपनी नंबर वन है इंडिया के अंदर।
और दूसरा बात की थी कि सेकंड लार्जेस्ट स्पिरिट कंपनी है पूरे वर्ल्ड के अंदर, तो इंडिया के अंदर भी और वर्ल्ड वाइड भी काफ़ी अच्छी कंपनी पोजीशन होल्ड करती है। उसके बात करें कंपनी के रेवेन्यू ब्रेकअप या रेवेन्यू मिक्स की, तो जो कंपनी प्रीमियम ब्रांड अपने बेचती है वहाँ से कंपनी को 72% रेवेन्यू आता है, और जो कंपनी के पॉपुलर ब्रांड है या पॉपुलर सेगमेंट में कंपनी बेचती है वहाँ से कंपनी को 26% रेवेन्यू आता है। तो आप देख रहे हो कि ब्रांडेड सेगमेंट से कंपनी को मेनली रेवेन्यू आता है, तो क्लियरली हमें दिख रहा है कंपनी के ब्रांड अच्छे हैं, इसलिए कंपनी को ज़्यादा वहाँ से प्रॉफिट सॉरी रेवेन्यू जो है वो आ रहा है। उसके बाद बात करें कंपनी के डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की, तो पूरे ऑल ओवर इंडिया में कंपनी के प्रेजेंस है, कंपनी के प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं, और साथ साथ बात करें तो 37 फैसिलिटीज़ या प्लांट हैं कंपनी के जहां पे कंपनी अपनी ये सारी फैक्ट्रीज चलाती है। उसके अलावा 70,000 के आसपास आउटलेट हैं जहां पे कंपनी के प्रोडक्ट बिकते हैं। तो कुल मिला के बात करें तो प्रोडक्ट वाइज बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है। क्लियरली हम देख रहे हैं, जो लोग अगर शराब पीते भी उनको पता होगा कि काफ़ी सारे जो ये ब्रांड हैं नामी ब्रांड हैं, काफ़ी पॉपुलर हैं अपने सेगमेंट में। और कंपनी की बात करें तो सबसे बड़ी कंपनी इंडिया की कंपनी ये है। तो कुल मिला के देखें तो कंपनी का मार्केट शेयर अच्छा है, ब्रांड अच्छे हैं, तो प्रोडक्ट वाइज कोई दिक्कत ही नहीं है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी आज के डेट में दिखाई दे रही है। तो दोस्तों अभी तक तो बात हुई कंपनी के बिजनेस प्रोफाइल के बारे में और कंपनी की मार्केट पोजीशन के बारे में। अब हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में कि आज के डेट में कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स कैसे चल रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, किसी भी कंपनी का फाइनेंशियल एनालिसिस करने के लिए मैं कम से कम पिछले पाँच साल का डेटा यूज़ करता हूं, जिससे हमें कंपनी के बारे में डिटेल नॉलेज मिल सके। और सबसे पहला पैरामीटर जो कंपनी का चेक करते हैं होता है सेल्स या रेवेन्यू। और यहाँ पे देखें तो पिछले पाँच साल में कंपनी की जो सेल्स है वो काफ़ी स्टेबल रही है। 2019 में 9,300 करोड़ के आसपास कंपनी की सेल थी, जो कि 2023 में बढ़ करके 10,612 करोड़ हो गई है। तो बहुत ज़्यादा हम देखें तो ग्रोथ या इंक्रीमेंट कंपनी की सेल्स में नहीं आया है। कंपनी का जो पिछले पाँच साल का सेल्स ग्रोथ का सीएजीआर है वो भी 4% का आ रहा है। तो बात करें कंपनी में बहुत ज़्यादा इंक्रीमेंट क्यों नहीं आया है, उसका मेन रीज़न ये है कि कंपनी ऑलरेडी काफ़ी अच्छा मार्केट शेयर कर, होल्ड करती है। 25% का मार्केट शेयर काफ़ी अच्छा है और काफ़ी बड़ी कंपनी ऑलरेडी है। तो इस तरह की कंपनी में बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रोथ एकदम से नहीं मिलती है। तो बात करें तो 4% का जो ग्रोथ है, है तो कम, लेकिन फिर भी काफ़ी स्टेबल कंपनी यहाँ पे रेवेन्यू दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद करें अगले पैरामीटर की, तो अगला हमारा पैरामीटर है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। और यहाँ पे देखेंगे तो पिछले पाँच साल में काफ़ी अच्छा company operating profit margin maintain कर रही है अपने सेगमेंट के हिसाब से, 15%, 16%, 13%, कुल मिला देखें तो 14-15% के आसपास की कंपनी की एवरेज है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की, जो कि काफ़ी अच्छा है। और इस अच्छे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन से हमें क्लियरली ये पता लगता है कि कंपनी अपने जो प्रोडक्ट है उनकी प्राइसिंग काफ़ी अच्छे से रख पा रही है, अपनी जो इनपुट कॉस्ट है उसको काफ़ी अच्छे से कंपनी मैनेज कर पा रही है, इसलिए कंपनी के पास में इतने अच्छे ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे आ रहे हैं।
उसके बाद करें नेक्स्ट पैरामीटर की, तो ये हमारा है नेट प्रॉफिट। और यहाँ पे देखें तो पिछले पाँच साल में देखा था कंपनी की सेल्स बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुई है, लेकिन पिछले पाँच साल में कंपनी का प्रॉफिट बहुत अच्छे से इंक्रीज हुआ है। बात करें तो 2019 में 2019 में कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था वो था छः सौ चौरासी करोड़ पे, जो कि बढ़ के 2023 में 1126 करोड़ पे हो गया है। पिछले पाँच साल में लगभग दो गुना कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है, जो कि काफ़ी अच्छा साइन है कि कंपनी अपनी सेल्स तो इंक्रीज उतनी नहीं कर पाई, लेकिन फिर भी कंपनी का प्रॉफिट काफ़ी अच्छे से इंक्रीज हुआ है। उसके साथ साथ बात करें कंपनी पिछले पाँच साल के प्रॉफिट ग्रोथ के सी की, तो 12 परसेंट काफ़ी अच्छे सी से कंपनी ने अपने प्रॉफिट में ग्रोथ दिखाई है। तो क्लियरली पता लग रहा है कि काफ़ी अच्छी कंपनी यहाँ पे है। उसके बाद करें नेक्स्ट पैरामीटर की, तो नेक्स्ट हमारा पैरामीटर है फ्री कैश फ्लो। और फ्री कैश फ्लो का मतलब ये होता है कि वो पैसा जो कंपनी में फ्रीली अवेलेबल है, सारे खर्चे करने के बाद में, कैपिटल एक्सपेंडिचर, बिजनेस एक्सपेंडिचर सब कुछ करने के बाद में जो पैसा कंपनी के पास बचता है, जिसको अब कंपनी को उस पैसे की ज़रूरत नहीं है, उस कंपनी को उस जो उस पैसे को उस कंपनी का ओनर या इन्वेस्टर अपने घर लेके जा सकता है, उसको हम फ्री कैश फ्लो बोलते हैं। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर होता है फाइनेंशियल का कि ठीक है कंपनी नेट प्रॉफिट तो कमाती है, लेकिन बहुत सारी कंपनी ऐसी होती है जिनको बार बार अपना जो प्रॉफिट है, जो पैसा है, वो अपने बिजनेस में इन्वेस्ट करना पड़ता है, घर ले जाने के लिए कंपनी के पास पैसा अवेलेबल नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे देखें तो पिछले पाँच साल से हर साल कंपनी बहुत ही अच्छा फ्री कैश फ्लो यहाँ पे मैनेज कर पा रही है। सात सौ करोड़ रुपये, आठ सौ करोड़ रुपये, काफ़ी अच्छा एवरेज बात करें यहाँ पे तो आठ नौ सौ करोड़ रुपये का कंपनी का हर साल का है। तो फ्री कैश फ्लो वाइज भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी ये है। उसके बाद करें अगले पैरामीटर की, तो अगला हमारा पैरामीटर है डिविडेंड पे आउट परसेंटेज। तो डिविडेंड देने वाली कंपनी तो नहीं है, पिछले पाँच साल से जीरो परसेंट है, कंपनी कोई डिविडेंड नहीं पे करती है, जो भी आपको ग्रोथ मिलेगी वो Share Price के थ्रू ही मिलेगी। उसके बाद करें नेक्स्ट पैरामीटर की, तो नेक्स्ट हमारा पैरामीटर है डेट बाय इक्विटी रेशियो। और debt by equity ratio most important ratio है सारे फाइनेंशियल रेशियो में। इससे हमें ये पता लगता है कि कंपनी ने अपना कितना पैसा इन्वेस्ट किया है बिजनेस के अंदर और कंपनी लोन लेके कितना बिजनेस कर रही है। क्योंकि कोई भी कंपनी अगर ज़्यादा लोन लेती है तो ज़्यादा रिस्की कंपनी बन जाती है, कंपनी को उतना ज़्यादा इंटरेस्ट का बर्डन आता है, उतना ज़्यादा पैसे वापस करने का बर्डन आता है, क्योंकि बिजनेस में क्या अप डाउन होते रहते हैं। लेकिन इंटरेस्ट की बात करें तो इंटरेस्ट फिक्स रहता है, हर साल आपको जो देना है वो देना ही देना है बैंक को, उसमें कोई कमी नहीं हो सकती। तो कोई कंपनी अगर ज़्यादा इंटरेस्ट पेमेंट करती है और उसके बाद पैसा अवेलेबल नहीं है तो बहुत ज़्यादा कंपनी को जो है प्रॉब्लम आ जाती है। लेकिन यहाँ बात करें तो यूनाइटेड स्पिरिट लिमिटेड के पास में कोई डेट नहीं है, कंपनी जीरो डेट होल्ड करती है, सारा सारा पैसा अपना है, इक्विटी के थ्रू ही कंपनी बिजनेस चला रही है और काफ़ी अच्छा साइन है। कंपनी काफ़ी अच्छे से अपने बिजनेस को रन कर सकती है, कोई इंटरेस्ट की बर्डन नहीं है, कोई पैसा वापस करने का कोई टेंशन है ही नहीं। उसके बाद करें नेक्स्ट पैरामीटर की, तो नेक्स्ट हमारा पैरामीटर है रिटर्न ऑन इक्विटी। और जैसे नाम से पता लग रहा है कि रिटर्न कितनी कंपनी इक्विटी के ऊपर जनरेट करती है, यानी कि जो पैसा इन्वेस्टर अपना कंपनी से इन्वेस्ट कर रहे हैं उनके पैसे के ऊपर कितना रिटर्न यहाँ पे जनरेट कर पा रही है। यहाँ पे देखें तो लास्ट ईयर कंपनी का रिटर्न इक्विटी आ रहा है अट्ठारह परसेंट का, जो कि काफ़ी अच्छा नंबर है, क्योंकि पंद्रह परसेंट या उससे ज़्यादा किसी भी कंपनी का अगर रिटर्न ऑन इक्विटी आर होता है तो काफ़ी अच्छी कंपनी माना जाता है। तो पिछले साल 18 परसेंट आया है और पिछले पाँच साल का एवरेज देखें तो 17 परसेंट के जो है <clears throat> सी ए जी आर से कंपनी ने अपने यहाँ पे पाँच साल में ग्रोथ दिखाई है, अपने सॉरी पाँच साल में 17 परसेंट का जो है वो कंपनी का आर ओ ई आ रहा है। तो दोनों हिसाब से देखें तो काफ़ी अच्छा कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी है। तो इसमें कुल मिला के सारे फाइनेंशियल की बात करें तो काफ़ी अच्छे कंपनी फाइनेंशियल होल्ड करती है। हमने देख लिया कि कंपनी की सेल्स तो बहुत ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुई थी, लेकिन कंपनी का प्रॉफिट काफ़ी अच्छे से इंक्रीज हुआ है। कंपनी कोई डेट होल्ड नहीं करती, फ्री कैश फ्लो काफ़ी अच्छे से कंपनी अवेलेबल है और डेट भी कोई नहीं है और साथ साथ आर ओ ई भी कंपनी काफ़ी अच्छा है। तो बात करें तो फाइनेंशियली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी हमें दिखाई दे रही है, बिल्कुल बढ़िया फाइनेंशियल है, कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं। तो दोस्तों अभी तक तो बात होगी कंपनी के बिजनेस प्रोफाइल के बारे में और कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में। अब हम बात करें कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में कि अर्निंग के हिसाब से आज के डेट में कंपनी के शेयर हमें सस्ते मिल रहे हैं या महंगे मिल रहे हैं। और मैं आपको बता दूं किसी भी कंपनी की वैल्यूएशन करने के लिए मैं यूज़ करता हूं डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस। उसके अंदर कंपनी को फ्री कैश फ्लो के ऊपर वैल्यू करते हैं, कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट कर पा रही है उसके हिसाब से उसकी कितनी वैल्यू बनती है। जैसे हमने बात की थी कि फ्री कैश फ्लो ही असली कमाई होती है एक बिजनेस की, और मैंने फ्री कैश फ्लो का डेटा निकाला था। तो यहाँ पिछले तीन साल का फ्री कैश फ्लो चेक करें तो 2021 में कंपनी के पास में अवेलेबल था one thousand six hundred fifty nine crore rupees, 2022 में 843 करोड़ और 2023 में 478 करोड़ रुपीज़। अब क्योंकि इसमें वेरिएशन आ रहा है तो हम इसका एवरेज ले लेते हैं और पिछले तीन साल के कंपनी की फ्री कैश फ्लो की एवरेज जो आ रही है वो आ रही है एक हज़ार करोड़ रुपये, यानी कि लगभग कंपनी एक हज़ार करोड़ रुपये हर साल फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है। और इस एक हज़ार करोड़ के हिसाब से जो कंपनी की वैल्यू बनती है, पूरी कंपनी की वैल्यू वो आती है पचास हज़ार करोड़ रुपये। यानी कि अगर हमें एक हज़ार करोड़ रुपये हर साल फ्री कैश फ्लो चाहिए तो हमें पचास हज़ार करोड़ रुपये इन्वेस्ट करने पड़ेंगे यूनाइटेड स्पिरिट लिमिटेड कंपनी में। ये ये जो है इस वैल्यूएशन का मतलब है। तो तो पूरी कंपनी की वैल्यू। अब हम बात करते हैं पर शेयर के हिसाब से। तो पर शेयर के हिसाब देखें तो छः सौ नब्बे रुपये पर शेयर कंपनी की फेयर वैल्यू आ रही है। यानी कि फेयर वैल्यू का मतलब क्या है कि अगर हम छः सौ नब्बे रुपये पर शेयर के हिसाब से इस कंपनी इन्वेस्ट करेंगे तो कंपनी को फेयर प्राइस पे खरीदेंगे। ठीक है, कंपनी इतना फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है तो उसके हिसाब से इतनी इसकी वैल्यू बनती है। लेकिन जैसा हम हमेशा बात करते हैं, अगर किसी कंपनी को हम फेयर प्राइस पे या फिर प्रीमियम देके खरीदेंगे तो हमारा बहुत ज़्यादा रिस्क इंक्रीज हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो भी हमने डेटा चेक किया वो सब क्या है, पास्ट रिकॉर्ड है। हो सकता है फ्यूचर में अगले 10 साल में, 15 साल में, 20 साल में कंपनी ऐसा परफॉर्म करे ना करे, कोई इंटरनल प्रॉब्लम आ जाए, कोई कंपटीशन आ जाए, या कोई इस तरह की कंपनी में खासकर कोई जो गवर्नमेंट रेगुलेशन हैं वो कुछ चेंज हो जाए, तो कुछ भी हो सकता है। तो हो सकता है ऐसा परफॉर्म कंपनी फ्यूचर में ना करे। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं मार्जिन ऑफ सेफ्टी का कॉन्सेप्ट। उसके अंदर कंपनी का जो भी फेयर प्राइस है उसके 50% में कंपनी को खरीदने की कोशिश करते हैं, जिससे हमारा जो भी आने वाला रिस्क है उसको हम अच्छे से मैनेज कर सकें और साथ साथ कंपनी के जो शेयर हैं वो भी हम काफ़ी सस्ते दामों पे खरीद सकें। तो हमने कंपनी की फेयर वैल्यू निकाली छः सौ नब्बे रुपये पर शेयर की, उसके हिसाब से 50% या मार्जिन ऑफ सेफ्टी होगा तीन सौ पैंतालीस रुपये। तो अगर हम तीन सौ पैंतालीस रुपये पर शेयर के हिसाब से United Spirit Limited company invest करेंगे तो कंपनी को काफ़ी सस्ते दामों पे खरीदेंगे, अपने रिस्क को भी काफ़ी अच्छे से मैनेज कर लेंगे। तो ये तो क्या हमारा प्राइस के, ठीक है, हमें कौन सा प्राइस ठीक लग रहा है कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए। अब हम बात करते हैं कंपनी के करंट Share Price की कि आज के डेट में एक्चुअल Share Price कंपनी का क्या चल रहा है। तो बता दें आज में कंपनी का Share Price आ रहा है एक हज़ार सतहत्तर रुपये, यानी कि ग्यारह सौ रुपये के आसपास कंपनी के जो शेयर हैं वो ट्रेड कर रहे हैं। और इस Share Price आपसे क्लियर देखें तो कंपनी एक ओवर वैल्यूड कंपनी जो हमें दिखाई दे रही है। लगभग सात सौ रुपये की हमने निकाली थी जो है फेयर वैल्यू, और ग्यारह सौ रुपये कंपनी के जो Share Price वो आज के डेट में आ रहा है। तो डेढ़ गुना प्राइस बात करें तो फेयर वैल्यू के हिसाब से आज के डेट में कंपनी के शेयर्स का चल रहा है। तो बिल्कुल क्लियर दिख रहा है कंपनी ओवर वैल्यूएशन में है, तो अभी Invesment करने का तो सही टाइम नहीं है। बात ये आती है कंपनी इन ओवर वैल्यू में है क्यों, उसके दो रीज़न है। एक तो ये कि सबको पता है कि कंपनी अच्छी है, काफ़ी अच्छे कंपनी ब्रांड होल्ड करती है, और इसी वजह से कंपनी जो है वो ज़्यादातर देखें तो पूरे साल में वो ओवर प्राइस में ही रहती है इस तरह की कंपनियाँ। दूसरी बात कि ऑलरेडी ये बात करें तो शेयर मार्केट भी इस समय हाई प्राइस पे चल रही है, तो सारी ही कंपनियों के प्राइस जो है वो इंक्रीज हो रखे हैं। तो ऐसा नहीं है कि हमने आज अगर मेहनत करी तो कंपनी ओवर प्राइस निकली तो हम उसको छोड़ देंगे, नहीं। इस तरह की जो भी अच्छी कंपनी है उसको हम अपनी वॉच लिस्ट में रखेंगे, उनका Share Price अपने पास लिख के रखेंगे कौन सा हमें ठीक लग रहा है मार्जिन ऑफ सेफ्टी के हिसाब से। और अगर आज मार्केट ऊपर है तो कल को मार्केट नीचे भी जाएगी, तब हम उस कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। क्योंकि जब मार्केट नीचे जाती है तो ऐसा नहीं कि हमेशा नीचे रहेगी, वो फिर से ऊपर भी आ सकती है। तो अगर हमने पहले से ऑलरेडी एक लिस्ट बनाई हुई है उसकी कंपनी की कौन कौन सी कंपनी अच्छी है जिसमें हम इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, क्या प्राइस में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, तो जब उस Share Price पे कंपनीज आएंगी तो हम पहले से लिस्ट होगी तो हम ईजिली उनमें इन्वेस्ट कर पाएंगे। ये हमारी सारी जो मेहनत हम कर रहे हैं वो उसका रीज़न है। दूसरी बात कि अगर आपने ऑलरेडी अपना पैसा इन्वेस्ट किया है तो कोई दिक्कत नहीं है, कंपनी का बिजनेस अच्छा चल रहा है, Share Price भी अच्छा चल रहा है, तो बिल्कुल आप होल्ड करके रखिए, बेचने का कोई मतलब नहीं है। देखिए कंपनी के Share Price बढ़ने से और कंपनी के शेयर बेचने से कोई लिंक नहीं है हमारा। हम कंपनी के शेयर्स तभी बेचते हैं अगर कंपनी के बिजनेस में हमें दिक्कत दिखाई देती है कि लगता है कि फ्यूचर में आने वाले टाइम में कंपनी का बिजनेस अच्छा नहीं चलेगा, तब हम उसको बेचते हैं। और खरीदने का भी यही रीज़न है, कंपनी का बिजनेस अच्छा है तो हम उसको खरीदते हैं, चाहे उसका प्राइस सस्ता महंगा वो बाद की बात है। तो कुल मिला के बात करें तो कंपनी अच्छी है, बिजनेस बढ़िया है, लेकिन अभी ओवर वैल्यूएशन में है, तो हम होल्ड करेंगे अपना पैसा इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए, बाद में देखेंगे जब Share Price में हमें सही Share Price में मिलेगी। तो इस तरह देखें तो कंपनी के बारे में डिटेल नॉलेज दे दी है आपको। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.